हाई दोस्तों असलाम अलेकूम वेलकम टू सुल्तान ओफिशल्स आज फिर एक एसर का कवर लेकर के आया हूं मैं आपके आइफोन के लिए तो इससे पहले आपने देखा ही होगा कि मैंने एक एसर के प्रोड़क्त का रिव्यू किया था जो कि एस 22 अल्टर के लिए मैंने सब्सक्राइब कितना स्टेबल और कितना डियूरेबल है एसे एंबॉक्स करकर देखते हैं Launcher iVipc. जो के screen guard के साहता है आपको screen guard लगाने की जरुवत नहीं है तो चलिए इसकी quality देखते हैं इसको unbox करने के बाद और देखते हैं आपके iPhone पर यह कैसा लगता है अब देख सकते हैं यह ESR का 14 pro max का cover मैंने मगाया है जो कि 360 cover है इसके साथ आपको screen guard भी मिलता है मतलब screen guard अलग से लगाने की जरुवत नहीं पड़ेगी साथ ही आपको camera के lens का protection भी इसमें साथ में मिलता है जो आप अपने lenses पे apply कर सकते हैं और इसे आपके lenses, scratches वगरा से बच सकते हैं और ये भी आपका military grade का case है ये आप देख सकते हैं मैंने purple color का case मंगवाया है चलिए इसे unbox करते हैं और देखते हैं इसमें क्या-क्या निकलता है तो सबसे पहले आप देख सकते हैं इसमें भी वही QR code है जैसे कि मैंने S22 Ultra का जो case मंगवाया है उसके साथ निकला था इसे scan करके आप इसके add-on benefits ले सकते हैं super user बन करके और details के लिए आप QR को scan करके देख सकते हैं किसमें क्या-क्या benefits आपको मिलते हैं इसके बाद इसमें काफी कुछ देखने को मिल रहा है जैसे अब देख सकते हैं इसमें स्टीकर्स वगरा भी हैं इसमें काफी कुछ है यह दोनों तरफ का case है पीछे का case काफी similar है जैसे हमने S22 Ultra का मंगवाया था और यह सामने का section आप देख सकते हैं जिसमें screen guard लगा हुआ आता है इसमें आपको अलग से screen guard लगाने की ज़रुवत नहीं है यह के stand वैसे ही है जैसे कि आपने S22 Ultra केस में देखा था बिल्कुल वैसे ही metallic case जो आपके cameras को protect करता है और आपके camera के lenses को protect करता है क्योंकि यह काफी बाहर निकला हुआ है इस stand को आप use कर सकते हैं आपका phone vertical or horizontal दोनों तरीके से इसमें MacSafe charging ring भी आता है magnetic ring भी मिलता है आपको जिसके stand काफी अच्छी है काफी अच्छा magnet used है और ESR compromise नहीं करता है अपनी qualities में ESR के case मैं पहले भी दिखा चुका हूँ आपको बहुती rough and tough case होता है इसका military grade कमिट करते हैं ये ये देख सकते हैं इसको आपको थोड़ा सा मेहनत करके निकालना पड़ता है चीच करके ये आगे अला section अलग हो जाता है इसमें दोनों तरफ प्लास्टिक की फिल्म लगी हुई है उसे आप जब अपने case पर लगाएंगे तो दोनों तरफ से इस फिल्म को निकाल सकते हैं और ये सामने का portion जो है ये आपका ये आपके screen guard का का काम करता है क्सी quality आप देख सकते हैं इसके अंदर काफी सारी चीज़े साथ में मिलती है ये मैगनेट देख सकते हैं इसका काफी अच्छा मैगनेट है जो मैकसेफ केस है ये मैकसेफ चार्जर अगर आप यूस कर रहे है तो इसका मैगनेट काफी अच्छा है काफी स्ट्रॉंग है और ये देख सकते हैं इसके अंदर काफी सारी चीज़ें मिलती है साथ में ये जैसे के आपके camera protection है ये camera के lenses के लिए इसे अपने lenses पे आप अप्लाई कर सकते हैं ये भी toughened glass material है तो ये आपके camera इस पे scratches वगएर नहीं आने देगा इसके साथ इसके लगाने का frame भी साथ में मिलता है जिससे आप बहुत इसको apply कर सकते हैं अपने lenses के उपर तो आपको इसे पील करना है इसे पील करके अपने lenses पे align करना है और धीरे से उपर से दबा देना है और उसके बाद इस stand को आपको हटा देना है और आपके lenses easily apply हो जाएंगे आपके camera पे आपके लेंस के उपर ये प्रोडिक्शन बहुत इजी ली apply हो जाएगा ये भी आपको साथ में मिलता है तो इसको अलग से लेने की जरुवत नहीं है आपके camera lens पी प्रोटक करेगा ये इसके साथ दो वेट टिशूज मिलते हैं इसमें आपको एक आप इसके lens protection को lens को clean करके लगाने के लिए यूज कर सकते हैं दूसरा आप जब ये case लगा है तो screen guard के लिए यूज कर सकते हैं तीन इसके साथ stickers मिलते हैं जो dust stickers है dust remove करने के काम आएंगे ये पूरा kit basically आपको साथ में मिलता है जो कि इस case को screen guard को लगाने में और lens protection लगाने में काम आता है ये देख सकते हैं manual इस पे मिलता है आपको क्या करना है इस case के साथ क्या नहीं करना है किस तरह इसके stand को use करना है किस तरह नहीं करना है ताकि ये कर सकते हैं उसका manual है ये सही तरीका है जो stand खूलने का stand किस तरह use करने का वो दिया हुआ है और पीछे इसमें क्या नहीं करना है उसके precautions दिए गए ये precautions दिए गए इसमें कि इस तरह आपको stand use नहीं करना है ताकि वो जादा चले durable रहे और ये इसमें manual है आपका screen guard का section जो आगे वाला section है उसे किस तरह apply करना है step by step इसकी guide दी हुई है किस तरह आप wet tissues को use करना है किस तरह आपको dust remove sticker use करने है किस तरह उसको पील करके इसको साफ करके लगाना है और किस तरह आपके lens protection को लगाना है उस सब का manual है ये इसमें सारे instructions दी गए सब्सक्राइब करने है step by step तक आप आसानी से लगा सकें और कहीं जाने की जरूफ़त ना पड़े आपको किसी mobile store पर जाने की जरूफ़त नहीं है आप इजी ली से घर पर लगा सकते है यह देखिए यह स्टिकर किस तरह यूज करना है वो दिया हूँ है dust sticker और यह फिल्म को पील करके उसके बाद आपको जो लगाना है उसका step दिया है उसके बाद आपको नीचे वाला जो case है उसके अंदर उपर आले case को डाल करके कैसे align करना है वो दिया है उसके step दिये गए है काफी detailed manual है और बहुत इजीली से घर बैट के apply कर सकते हैं आपको जाने की जरूफ़तिये से लगवाने के लिए कि अच्चिए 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 ए वगवाने युचिए अच्चिए तो अगर आप भी इस कवर को मंगाना चाहते हैं अपने आइफोन के लिए तो इसके लिंक में आपको डिस्क्रिप्शिन में दे दूँगा आप वहां से इसे चेक कर सकते हैं इसे और भी कर सकते हैं उमीद करता हूँ आपको वीडियो पसंदाया होगा अगर वीडियो पसंदाया तो लाइक करिए शेयर करिए और अगर आपने चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है तो उसे जल से अल सबस्क्राइब करिए ताकि इसी तरह के यूनीक गैज़िट्स के अन्बॉक्सिंग और र बेड़ साय खेल रखिये, खुदाफिस.